हेलो शुदेंट, स्वाकत है आपका पाट सला के इस वीडियो लेक्चर में शुदेंट हमने लास वीडियो लेक्चर में यूनिट नमबर सेकेंड कवर की थी जिसके हमने फर्मुले देखे थे और आज हम यूनिट नमबर थर्ड के फर्मुले देखेंगे आप फुल रिविजन भी कर सकते हैं फिजिक्स का मैंने इसके अंदर पूरे वीडियो से अपलोड कर दी है जो फुल रिविजन आपको 7 hours में पूरा हो जाएगा तो आप एक्जाम के बिले इसको देखकर जरूर जाए ताकि आपका बार बार रिवाइज होगा तो आपको महाँ पर अच्छा रहेगा तो फर्स जो लेक्टर में ने बनाया वो इंपोर्टेंट फॉर्म कोस्टेंज वगरा का है तो एल्द का फिजिक्स का और सेकेंड जो इस्टूडेंट से जो 14 फीट्पिन तक का है मैंने 4 फारे शेप्टिस के अंदर कवर किये है क्लियर तो इस्टूडेंट तॉप महाँ जाकर वो देख सकते में लिंक डिस्क्रिशन में सेयर कर दूँगा तो इस्टूडेंट हम अगर बात करते हैं अगर अगर हम बात करें में अगर फ्लो हो रहा है तो इसके कारण कितनी सेंटर पे रहेगी या यहां पर लेंध एकसिस पे रहेगी ठीक है चुडेट तो वो थी मेंट एना आई आई एसक्वेट अपॉन टूएस स्क्वेट प्लस एकस्वेट थी बाइट यह क्या है यहां पर रेडियस है सर्कुलर कोईल की और जो आपको यहां पर ही एक सही डिस्टेंस है जहां पर आपको निकालनी इसकी एकसिस पे स्टेंड करेंग कंडक्टर अगर स्टेंड करेंग कंडक्टर उससे मेंटिक फिल्ट कितने होगी मूनोट एना अपॉन टूपाइर आर क्या है पर्पेंड़ को इस फ्रॉंट पॉइंट अब्सेंगे हमारी यह internet की बात करेंगे तो म्याजर्ट मू अगर मेगेटिक की बात करेंगे तो हएं म्योब अगर ह। student solenoid की बात करेंगे solenoid की आती है B equal to mu note i n तो number of coil है यहाँ पर student number of turn है i current जूफ लोग रहा है mu note है यहाँ पर permeability of free space then student अगर हम बात करेंगे यहाँ पर force acting on a charged particle in a magnetic field तो वो होता है student हमारा f equal to b q v sin theta student वी और b के बीच का जो angle हो यहाँ पर theta है हमारा student देन अगर हम बात करेंगे student यहाँ पर lorence force की तो lorence force student क्या होगा वो हमारा electric force और magnetic force का sum होगा तो q e plus q v cross b या q बाहर जब निकाल लेंगे तो e plus v cross b यहाँ पर हो जाएगा then student हमारा to find force acting of current carrying conductor in magnetic field तो magnetic field में होता है हमारा f equal to b i l sin theta यह हो जाएगा student यहाँ पर i l cross b हमारा force आएगा then student अगर हम बात करते हैं यहाँ पर force between two parallel current carrying conductor दो conductor इसमें current flow रहे अगर same direction में student तो भी उनमें force लगेगा वो attraction का force अगर different direction में हो रहा है तो क्या होगा वहाँ पर ripple sun का force लगेगा तो जिन यह 20 पर force अपलाए करेगा यह 20 पर करेगा अगर हम बात करें तोर के experience by current carrying conductor तोर कितना experience करेगा जब से magnetic field में हम रखेंगे वो करेगा तो इक्वल टो बी आई यहने sin theta बी मेंगेटिक फिल आई current है यहने number of turn है और ए है उसका area coil का देर अगर हम बात करें तो हम क्या करेंगे conversion करते हैं गिल्वन इमिटर को अमिटर में change करते हैं तो हाँ पर जो formula हमारा बना है is equal to ig upon i minus ig multiply by g जी है गिल्वन इमिटर resistance यह से हमारा sun resistance जो हम निकालते हैं देर अगर हम बात करें ig की तो ig क्या है current flowing through गिल्वन इमिटर जो total current flow हो रहा है ठीक है और total हमारा i current flow हो रहा है circuit में और ig हमारा गिल्वन इमिटर से जा रहा है और i is जो हता हूँ संट में से पर हमें यहाँ पर i is की जब्वत नहीं है हम इस निकालते हैं देश्वन हमें बात करने हैं गेलोमेंटर इंटो वोल्टुमीटर की तो गेलोमेंटर वोल्टुमीटर रूप में अगर convert करना है तो उसके लिए हमारा formula r equal to v upon ig minus capital G तो वही सारे cg यहाँ पर हम बात करें तो र क्या निकलेगा हमारा यह जो हमने चार्ज को रखा यह magnetic field में जब हम चार्ज को रखते तो इस circular बात में मोग करने लग जाता है तो उसके radius यह r तो यह r निकाले हमने a में mass of electron v है यहाँ पर student हमारी velocity हो जाएगी student यहाँ पर यह charge particle की b हो जाएगा हमारा magnetic field और q हो जाएगा हमारा student यहाँ पर charge of particle then student हमारा cyclotone frequency और frequency कितनी होती student new equal to qb upon 2pi m student तो new e क्या है यहाँ पर cyclotone frequency clear student तो आज हमने यह chapter number जो third था उसके सारे formula हमने revise करें अब next video lecture में हम मिलते और fourth unit के formula revise करेंगे तो आप इसे जितना जाएगा हो सके share कर दीजिए और अगर कुछ comment डाडाउट हो तो आप comment box ने मुझे लिखकर पूछ सकते student ताकि क्या है सभी को जाएगा जाएगा इसका फाइदा मिलेगा तो आपके friends वगेरा को सभी को share कर दीजिए धन्यवाद झाल